हेलो गाइस, तो welcome to my new video. तो आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि Swing trading क्या होती है और intraday Trading क्या होती है। यहाँ पे हमने क्या पूरी एक बिगिनर्स के लिए एक सीरीज स्टार्ट करी है, जिसमें कि मैं आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक पूरी जितना भी है ना स्टॉक मार्केट है सब कुछ सिखाऊंगा, कैसे अर्निंग करनी सब कुछ सिखाऊंगा। तो आज की वीडियो में मैंने कुछ पॉइंट्स भी यहाँ पर नोटिस कर लिया है कि डिफरेंस क्या होता है, ये होते क्या है कि डेफिनेशन सब कुछ जानेंगे, किस टाइम फ्रेम पे हमको इनको एनालिसिस करना है, किस टाइम फ्रेम पे ट्रेड करना है। थर्ड पॉइंट में हम देखेंगे इस स्टॉक सिलेक्शन किस कहाँ से करना है, कैसे करना है। फोर्थ पॉइंट में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कैपिटल कितना चाहिए इसके लिए, या फिर या और ये बिगिनर के लिए सबसे बेस्ट क्या होती है, इंट्राडे बेस्ट होती है कि स्विंग बेस्ट होती है। फर्स्ट में आपको क्या करना चाहिए और लास्ट में हम स्ट्रेटेजी और प्राइस एक्शन के बारे में कुछ बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे वीडियो को। और हाँ भाई, चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर ऐसी वीडियोस आपको देखना है, सीखना है, क्योंकि मैं कंटिन्यू ऐसी वीडियोस डालने वाला हूँ, पूरी प्लेलिस्ट बना रहा हूँ, तो भाई जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, है ना, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Swing trading क्या होती है, ठीक है। तो देखो Swing trading क्या होती है, सबसे सिंपल पॉइंट है, इसको बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं समझेगा। तो बेसिक बिल्कुल ऐसा मत सोचना कि मैं बहुत ज़्यादा कुछ हैवी बताने वाला हूँ। देखो सिंपल होती है ट्रेडिंग, कुछ भी नहीं है, कुछ ज़्यादा हैवी नहीं, बस छोटी छोटी पॉइंट समझना है, ठीक है। देखो स्विंग क्या होती है, Swing trading हम यूज़ करते हैं सिंपल शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है, शॉर्ट टर्म। अभी मैं पहले इंट्राडे बताता हूँ, ठीक है। देखो इंट्राडे क्या होती है, हम ना क्या करते हैं ना, सेम डे पर खरीदते हैं किसी चीज़ को, ठीक है, सेम डे पे उस चीज़ किसी भी स्टॉक को खरीदा और सेम डे पे हमने उसको सेल कर दिया, ठीक है। तो कोई भी स्टॉक आपने आज खरीदा और आज ही बेच दिया, तो उसको हमने क्या बोल दिया, वो किस पे आ जाता है, वो आ जाता है अपना intraday Trading पे, ठीक है। Swing trading हमारा ऐसा हो गया कि जैसे कोई भी चीज़ अगर आपने आज खरीदी और आज खरीदने के बाद जब आपको टारगेट मिल गया तो कुछ दिन बाद आपने उसको सेल कर दिया, ठीक है, इसको हम बोलते हैं Swing trading, ठीक है। इसको स्विंग बोला जो आपने आज खरीदा और कुछ दिन बाद आपने उसको बेच दिया तो ये स्विंग हुआ। और किसी भी चीज़, किसी भी स्टॉक को आपने आज खरीदा और आज ही के आज उसको स्क्वायर ऑफ कर दिया, आज के आज ही बेच दिया, उसको हमने बोला इंट्राडे। अब इंट्राडे की मैं बात करनी, देखो स्विंग तो इतना हुआ, लेकिन इंट्राडे क्या होता है। अब इंट्राडे आप क्या, आप अपने पॉइंट्स निकाल देते हैं। अब क्या होता है सब, अब दूसरी पॉइंट हम बात करते हैं कि जो इंट्राडे होती है वो दो टाइप से होती है, ठीक है। एक होती है ऑप्शन ट्रेडिंग और एक होती है इक्विटी ट्रेडिंग, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो इंट्राडे होती है उसका टाइम फ्रेम, उसमें हम कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करना चाहिए और जो स्विंग है उस पर हमको कौन सा टाइम फ्रेम यूज़ करना चाहिए। तो देखो यहाँ पे आपको टाइम फ्रेम मिल जाते हैं। तो सबसे बेस्ट क्या होता है, अगर आप इंट्राडे कर रहे हैं तो इंट्राडे में सबसे पहले आपको कौन सा यूज़ कर सकते हो, आप वन मिनट भी कर सकते हो, फाइव मिनट भी कर सकते हो और यहाँ पे आप फिफ्टीन मिनट भी यूज़ कर सकते हो, अकॉर्डिंग टू मतलब कोई भी लोअर टाइम फ्रेम यूज़ करना है कम से कम। अभी आप अगर बिगिनर है तो आपको फिफ्टीन मिनट या फाइव मिनट से स्टार्ट करनी चाहिए, ठीक है। ये आपके लिए बेस्ट टाइम फ्रेम होगा फाइव मिनट। मैं बेसिकली बिगिनिंग में five minute time frame recommended करूंगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप Swing trading कर रहे हो, Swing trading के लिए आपके लिए बेस्ट टाइम फ्रेम होगा वन डे या वन वीक, ये आपके लिए बेस्ट टाइम फ्रेम होने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया टाइम फ्रेम की बात, ठीक है। सिंपल आप पॉइंट्स नोट कर लो, कॉपी निकाल लो, कॉपी में नोट करते जाओ, ठीक है। अब बात करते हैं स्टॉक सिलेक्शन की, ठीक है। स्टॉक सिलेक्शन के लिए हमको क्या करना है, सिंपल क्या करना है, यहाँ पे देखो अगर आप intraday Trading कर रहे हैं ना, तो intraday Trading में मैंने बताया था ऑप्शन ट्रेडिंग और एक होती है इक्विटी ट्रेडिंग। तो देखो अगर आप जैसे निफ्टी फिफ्टी के अंदर जितने भी कंपनियां देखते हो ना, ये कंपनियां दिख रही हैं आपको, ठीक है, ये जो कंपनी है अगर आप इन पर ट्रेडिंग करते हो, मतलब आज ही इन इनको खरीदते हो, आज ही इनको बेच देते हो, जैसे जितने का प्राइस दिख रहा है, तो इसको हम बोलेंगे इक्विटी ट्रेडिंग। और अगर आप किसी इंडेक्स में ट्रेडिंग करते हो, इंडेक्स मतलब जैसे निफ्टी फिफ्टी हो गया, निफ्टी बैंक, तो जो इनका प्राइस होता है ना, ठीक है, इनका इनका प्रीमियम होता है, ठीक है, इनका प्रीमियम इनका लॉट में मिलता है इनका प्राइस, ठीक है। तो ये भी आप किसी किसी और वीडियो में इनको मैं और डीप में बताऊंगा। बाकी आप इतना समझो कि अभी ऑप्शन ट्रेडिंग इंडेक्स में होती है और इक्विटी ट्रेडिंग किस में होती है, स्टॉक्स पे होती है, ठीक है। जैसे निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स हो गए। अभी आपको मैं बताता हूँ, सबसे पहले आप इक्विटी, अगर आप बिगिनर है तो आपको क्या करना है, इक्विटी ट्रेडिंग करना है जो, और आपको स्टॉक्स कहाँ से लेना है, ये निफ्टी फिफ्टी दिख रहा है ना, सिर्फ निफ्टी फिफ्टी के अंदर ही आपको रहना और कहीं पर आप स्टॉक्स मत, मत देखो, क्योंकि इनका फंडामेंटल ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग है। तो आपको सिर्फ क्या करना है, आपको निफ्टी फिफ्टी के जितने स्टॉक्स है आपको उनको सर्च करना है, उन पे आपको एनालिसिस करना है और उसी के बिहाफ में आपको ट्रेड लेना है, ठीक है। और ये intraday Trading के लिए मैं बोल रहा हूँ और आपको स्विंग के लिए भी यही यहीं से स्टॉक्स लेने हैं, ठीक है। निफ्टी फिफ्टी के लिए निफ्टी फिफ्टी में ही आपको सारी चीज़ें करनी है और कहीं से आपको कुछ नहीं करना है। देखो जैसे कि मैंने अपोलो हॉस्पिटल ले लिया, वन डे टाइम फ्रेम लगा लिया, बेस्ट टाइम फ्रेम होता है, ठीक है, अगर आप बिगनर है, ठीक है। यहाँ पे देखो एक लिया था अपन ने, यहाँ पे फेल हो गया था, ठीक, एनालिसिस के लिए बस क्या हुआ था, जैसे कि आपको क्या करना है, Swing trading के लिए वन डे या वन वीक भी यूज़ कर सकते हो, वन वीक भी, ठीक है। बेस्ट क्या होगा, वन डे होगा बिगनिंग में। और आप intraday Trading के लिए कितना यूज़ कर सकते हैं, फाइव मिनट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको स्टॉक्स कहाँ से लेने हैं, स्टॉक्स वाला पॉइंट हमारा क्लियर हो गया कि जितने भी निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स हैं हमको वहाँ से लेने हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कैपिटल की गाइस। तो गाइस देखो यहाँ पे कैपिटल के लिए मैं बता देता हूँ, Swing trading के लिए ना अगर आप बहुत बिगिनिंग में हो ना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखो जैसे मैंने भी ना ट्वेंटी के, मैंने बीस हज़ार से ना, मैंने दस हज़ार से, मैं तो अपना बता रहा हूँ, मैंने दस हज़ार से ना प्रैक्टिस के लिए बस यूज़ करे थे मैंने दस हज़ार। और अगर आप स्टार्टिंग में करो ना तो आप भी दस हज़ार से Swing trading बीस हज़ार से कर सकते हो। अब देखो इसमें कोई भी प्रॉफिट ज़्यादा नहीं होने वाला, बस डेढ़ सौ दो सौ रुपये का लॉस होगा और डेढ़ सौ दो सौ तीन सौ रुपये का, चार सौ रुपये का, यहाँ तक कि पाँच पाँच सौ रुपये का फ़ायदा हो सकता है आपको, ठीक है। तो Swing trading के लिए अगर आप बहुत ज़्यादा देखो मिनिमम मैं बता देता हूँ, मिनिमम आपको प्रैक्टिस के लिए दस हज़ार चाहिए, ठीक है। और अगर आप और अगर आप इक्विटी में इंट्राडे करते हैं तो देखो दस हज़ार बीस हज़ार से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। Swing trading के लिए तो मैंने बता दिया मिनिमम दस हज़ार चाहिए और मैक्सिमम आपको ना जितना कर सकते हो उतना हो जाएगा, ठीक है। बिगनिंग में आप दस हज़ार से स्टार्ट कर सकते हो सीखने के लिए। और intraday Trading के लिए ना आपको यार कम से कम यार पचास हज़ार रुपये तो चाहिए चाहिए, ठीक है ना। उसमें क्या रहता है ना कि हमको ना बहुत कम प्राइस में बहुत सारी चीज़, बहुत सारी क्वान्टिटीज़ खरीदनी पड़ती है। तो क्या क्या चाहिए इंट्राडे के लिए आप कम से कम फिफ्टी के रख लें। और मैं भी मैं बताऊँगा कि आपके लिए बेस्ट क्या है अभी, ठीक है। कैपिटल कितना चाहिए, तो देखो कैपिटल बता दिया मैंने, इंट्राडे के लिए मिनिमम फिफ्टी के रख लीजिए और Swing trading के लिए आप दस हज़ार से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो बिगनर है तो अभी मैं बताऊंगा कि आपको सबसे पहले कितना यूज़ करना है। कैपिटल का ये तो हो गया, ठीक है। अब बेस्ट फॉर बिगिनर, अब बात करते हैं भाई बिगिनर्स के लिए बेस्ट क्या है। अगर आपने मार्केट में अभी एक साल हुए आए, ठीक है, अगर एक साल हुए है तो आपके लिए बेस्ट क्या होगा और क्या बेस्ट नहीं होगा। तो देखो क्या होता है, स्टार्टिंग में जो स्टॉक मार्केट में आता है ना तो उसको लॉस भी बहुत होते हैं। क्यों, वो क्या गलती क्या करता है, बहुत जल्दी पैसे बनाने के लिए ना अपने क्या करता है वो इंट्राडे में कुछ चाहता है। अब इंट्राडे में क्या होता है ना कि सेम डे पे आप पैसे बना भी सकते हो और गवा भी सकते हो, लेकिन क्या करना चाहिए हमको ना लालच नहीं करना चाहिए, पहले सीखने पे ध्यान देना चाहिए। इसके लिए आपको क्या क्या करना चाहिए प्रेफर, अब मेरी प्रेफर रहेगी कि आप सबसे पहले स्विंग स्टार्ट करो, ठीक है। आपको क्या करना है, Swing trading स्टार्ट करनी है भाई। कुछ टाइम स्विंग स्टार्ट करो, स्विंग से जब पैसा बनने लगे ना और पैसा बनने लगे, कैपिटल बिल्डअप हो जाए, तो आप intraday Trading पे आ जाओ, तो बेस्ट आपके लिए होगा Swing trading. और भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट में पूछ लेना, ठीक है। तो ये हो गया मैं आ, क्या बिगिनर्स के लिए बेस्ट क्या होगा, Swing trading होगी, तो Swing trading करो। अब बात करते हैं स्ट्रेटेजी के बारे में, ठीक है, स्ट्रेटेजी और प्राइस एक्शन, ठीक है भाई हमने आपके पॉइंट समझ लिए, आपने जो बोला समझ लिए, ठीक है, चलो थैंक यू। अभी हम बात करेंगे भाई स्ट्रेटजी भी तो पता होनी चाहिए। अगर आप मार्केट में नए नए हो तो अभी क्या करो, पहले जो बेसिक सीरीज चला रहा हूँ ना मैं, आप इनके फंडामेंटल बेसिक कंसेप्ट ये सब समझ लो, ठीक है, कि चार्ट क्या होता है, कैंडल्स क्या होती है, ट्रेंड लाइंस क्या होती हैं, ब्रेकआउट्स क्या होते हैं, ठीक है, ब्रेकडाउन्स क्या होते हैं और पैटर्न्स क्या होते हैं। अभी मैं पैटर्न्स भी आगे बताऊंगा, तो क्योंकि आप बिना किसी स्ट्रेटजी के, बिना किसी मेथड के, बिना किसी पैटर्न के आप ना आ, इस पर मतलब पैसे बना ही नहीं पाओगे ना। रैंडमली ट्रेडिंग नहीं करना है, पहले आपको सीखना है, और सीखना क्या है, प्राइस एक्शन सीखना है। यहाँ पर देखो इंडिकेटर्स वगैरह भी होते हैं ना, इंडिकेटर्स वगैरह पे आपको ध्यान नहीं देना है, हमको कोई भी इंडिकेटर यूज़ नहीं करना है, ये सब बकवास होता है, ठीक है। आप देखो करने वाले करते हैं, ठीक है, लेकिन आप आपको क्या करना है, प्राइस एक्शन में ध्यान देना। मैं सिंपली ज़्यादा बात नहीं कर रहा, बस आपको मेरी बात मानना, मैं बोलूँ प्राइस एक्शन सीखो। जो प्राइस एक्शन सीख गया ना वो आराम से, मैक्सिमम लोग प्राइस प्राइस एक्शन ही करते हैं। जो पैसा कमा रहा है ना वो प्राइस एक्शन से ही कमा रहा है। तो प्राइस एक्शन मतलब क्या, सिंपल विदाउट इंडिकेटर आपको ट्रेडिंग करनी है, इसी को हम प्राइस एक्शन बोलते हैं, ठीक है। और रैंडम नहीं करना है, उसके आपको स्ट्रेटजीज सीखने पड़ेंगे, पैटर्न जैसे cup and handle, head and shoulder, ये सारे पैटर्न्स होते हैं, इनको अपन सीखेंगे आने वाली वीडियोज़ में, मैं आपको सिखाऊंगा सब कुछ। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो ये क्या होगा, स्ट्रेटजीज और प्राइस एक्शन क्या होता है ये भी बता दिया। तो यहाँ पर गाइस मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी, डिफरेंस बता दिया क्या होती है, टाइम फ्रेम बता दिया क्या हो गया, स्टॉक सिलेक्शन कहाँ से करना है, निफ्टी फिफ्टी यूज़ करना है, कैपिटल कितना भी है दस हज़ार बीस हज़ार स्विंग के लिए यूज़ कर सकते हैं, मैक्सिमम कितना भी यूज़ कर सकते हैं, और अपना रिस्क कैपिटाइट क्या करना है मेंटेन रखना है। देखो मैं अभी भी बोल रहा हूँ डायरेक्ट ट्रेडिंग में मत घुस जाना, अभी मैं बताऊँ नेक्स्ट वीडियो में ये भी बताऊँगा कि आपको अपना रिस्क कैसे मैनेज करना है, डायरेक्ट कैपिटल लेके घुस मत जाना इस वीडियो को देख के, ठीक है। अभी बहुत सारा सीख लो तब आप लाइव मार्केट में ट्रेड करना है आपको, ठीक है, डायरेक्ट नहीं, क्योंकि इसमें अभी बहुत सारी चीज़ें मैं एक वीडियो में नहीं सिखा सकता। तो अभी मैंने खाली डिफरेंस बताया कि Swing trading और intraday Trading में क्या डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे हमारी ये चीज़ें क्लियर हो गई। तो गाइस इस वीडियो से रिलेटेड, इन टॉपिक से रिलेटेड आपको कुछ भी डाउट हो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं वहाँ आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लेना, वरना नेक्स्ट वीडियो नहीं मिलने वाली है। तो गाइस मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, till then keep practice keep trading.